जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों यदि आप भी Class 12 का फाइनल बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज के ये वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के वीडियो में हम Class 12 के history के टॉप ऐसे 40 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाले। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट है कि यदि आप भी Class 12 का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन बताए गए ये सभी क्वेश्चन आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम में किसी न किसी बार आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। तो यदि आप इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद कर लेते हैं तो मैं आपको गारंटी के साथ कर सकता हूं कि आपका ये दोस्तों ये जो history है यहाँ से बहुत सारे आपके क्वेश्चन फाइनल बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज के सुपर फास्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों आप लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये जरूर लिखेगा कि आप 40 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर सही सही कर पाए। दोस्तों आप जितना ज़्यादा क्वेश्चन पढ़ेंगे उससे दोस्तों आपका नॉलेज है वो उतना ही अधिक बढ़ेगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है फ्रेंड कि मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी। काफी ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन फ्रेंड आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि जो मोहनजोदड़ो है इसकी खोज किसके द्वारा किया गया था। तो दोस्तों ये जो मोहनजोदड़ो है ये जो सिंधु घाटी की सभ्यता का एक प्रमुख स्थल था और इसकी जो खोज है फ्रेंड वो राखल दास बनर्जी के द्वारा किया गया था, ठीक है। और कब किया गया था फ्रेंड, तो 1922 ईस्वी में जो फ्रेंड वो मोहनजोदड़ो का खोज किया गया था, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा जाएगा कि मोहनजोदड़ो का खोज कब हुआ, तो 1922 ईस्वी में हुआ। यह कहाँ पर स्थित फ्रेंड, तो ये जो मोहनजोदड़ो है वो सिंधु नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। और कौन सा राज्य में स्थित है फ्रेंड, कौन सा देश में स्थित है, तो पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन में किसी टाइप से घुमा के पूछा जाएगा, लेकिन यदि आप कॉन्सेप्ट बाय कॉन्सेप्ट पढ़ेगा तो आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम में एक भी MCQ क्वेश्चन गलत होने की संभावना नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन 2 में दिया गया फ्रेंड कि डॉकयार्ड यानी गोडीवाड़ा का अवशेष किस नगर से प्राप्त हुआ था। यानी आपको बता दें ये जो डॉकयार्ड गोडीवा-, गोदीवाड़ा का अवशेष है वो इनमें से कौन सा स्थल से प्राप्त हुआ था। तो दोस्तों ये जो डॉकयार्ड गोली-, गोदीवाड़ा है इसका अवशेष जो है वो लोथल से प्राप्त हुआ था। तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये जो लोथल है फ्रेंड वो बंदरगाह के लिए काफी ज्यादा प्रसिद्ध था। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि लोथल किस लिए प्रसिद्ध था, तो बंदरगाह के लिए, ठीक है, जो कि व्यापारिक दृष्टिकोण से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण था। और ये जो लोथल है फ्रेंड वो भोगवा नदी के किनारे स्थित है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि जो लोथल है वो कौन सा नदी के किनारे स्थित है, तो भोगवा नदी के किनारे, ठीक है। और इसकी खोज किसने किया फ्रेंड, तो इसकी जो खोज है फ्रेंड वो एस आर राव के द्वारा किया गया था, ठीक है। और कब किया गया था फ्रेंड, तो उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में जो फ्रेंड वो लोथल का खोज किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन में आपको डिटेल बाय डिटेल पढ़ना है ताकि आपका फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छी तरह से आपका बोर्ड एग्जाम जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन 3 में दिया गया फ्रेंड कि मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन थे। यानी आपको पता नहीं ये जो मौर्य वंश है इसके अंतिम शासक कौन थे, तो दोस्तों ये मौर्य वंश है इसके अंतिम शासक बृहद्रथ थे। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर होगा, बृहद्रथ। अगला क्वेश्चन 4 में दिया गया कि अर्थशास्त्र के रचयिता कौन थे। यानी आपको पता नहीं ये जो अर्थशास्त्र हमने इकोनॉमिक्स है इसके रचयिता कौन है, तो दोस्तों अर्थशास्त्र जो है वो इसके रचयिता कौटिल्य हैं। यानी ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर होगा, कौटिल्य। दोस्तों ये जो कौटिल्य है इन्हें और भी कई नामों से जाना जाता है। कौटिल्य को जो फ्रेंड वो चाणक्य भी कहा जाता है, ठीक है, विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। तो ऑप्शन में आपसे कोई भी दिया जाएगा, चाणक्य, कौटिल्य या विष्णुगुप्त, जो भी रहेगा आपको सही आंसर कर देना है, ठीक है। फ्रेंड यदि आप भी Class 12 का फाइनल बोर्ड में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा और आपका जो फ्रेंड जो बोर्ड एग्जाम होगा वो मार्च महीने में होगा, ठीक है। और इस चैनल में दोस्तों एकदम बेहतरीन तरीके से आपका Class 12 के फाइनल बोर्ड एग्जाम की तैयारी करवाई जा रहा है। तो यदि आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन फाइव में दिया गया कि मृतकों का टीला किसे कहा जाता है? तो दोस्तों ये जो मृतकों का टीला है वो मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर होगा मोहनजोदड़ो। जी हाँ दोस्तों, मोहनजोदड़ो का खोज किसने किया? तो राखाल दास बनर्जी ने किया था, ठीक है। और ये दोस्तों मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधी भाषा का शब्द है। तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि जो मोहनजोदड़ो है वो कौन सा भाषा का शब्द है? तो सिंधी भाषा का, ठीक है। और कौन सा नदी का किनारे स्थित है फ्रेंड? तो सिंधु नदी के किनारे स्थित है। और मोहनजोदड़ो जो शाब्दिक अर्थ है वो मृतकों का टीला होता है। अगला क्वेश्चन सिक्स में दिया है कि हड़प्पा नगर की खोज कि, किस वर्ष हुई? काफी ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि जो हड़प्पा है इसकी खोज कब हुई? तो दोस्तों हड़प्पा की जो खोज है वो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। किसने इसका खोज किया फ्रेंड? तो दयाराम साहनी के द्वारा जो फ्रेंड वो हड़प्पा का खोज किया गया था, ठीक है। कौन सा नदी के किनारे स्थित है? तो हड़प्पा का जो हड़प्पा जो फ्रेंड वो रावी नदी के किनारे स्थित है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछेगा कि हड़प्पा कौन सा नदी के किनारे स्थित है? तो रावी नदी। किसने इसका खोज किया? तो दयाराम साहनी। कब किए? तो उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में, ठीक है। और किसके नेतृत्व में हुआ फ्रेंड? तो जॉन मार्शल के नेतृत्व में जो है वो हड़प्पा सभ्यता का खोज हुआ था। अगला क्वेश्चन सेवन में दिया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में नृत्य करते हुए लड़की की मूर्ति किस स्थान से प्राप्त हुई थी? आने आपको बताना ये फ्रेंड्स, ये जो सिंधु घाटी सभ्यता में ये जो नृत्य करती हुई लड़की का जो मूर्ति मिला था वो इनमें से कौन सा स्थान से मिला था? तो दोस्तों ये जो नृत्य करती हुई लड़की का जो मूर्ति मिला था वो मोहनजोदड़ो से मिला था। तो यहाँ पर right answer friend option D हो जाएगा मोहनजोदड़ो। और ये जो मूर्ति थे फ्रेंड ये कांस्य धातु से निर्मित था। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि जो नृत्य करती हुई मूर्ति थी वो कौन सा धातु से बनाया गया था? तो कांस्य धातु से, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों ये मौर्य साम्राज्य है इसकी स्थापना जो फ्रेंड वो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा किया गया। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य वंश की स्थापना जो फ्रेंड वो कब किया गया था? तो तीन सौ बाईस ईसा ईसा ईस्वी में किया गया था, ठीक है। तीन सौ बाईस ईसा पूर्व जो फ्रेंड वो मौर्य वंश की स्थापना किया गया। अगला क्वेश्चन नाइन में दिया फ्रेंड कि मौर्य साम्राज्य के प्रचलित प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो दोस्तों ये जो मौर्य साम्राज्य है इसकी प्रचलित मुद्रा जो फ्रेंड उसे पन कहा जाता था। तो ऑप्शन ये बिल्कुल राइट आंसर होगा पन। नेक्स्ट टेन में दिया कि मुद्राक्षस के लेखक निम्न में से कौन है? यानी आपको बताना ये जो मुद्राक्षस है वो इनमें से कौन इसके लेखक है? तो दोस्तों मुद्राक्षस के जो लेखक है वो विशाखा दत्त है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा विशाखा दत्त। दोस्तों इस पुस्तक में नंद वंश की समाप्ति एवं मौर्य वंश की स्थापना का वर्णन किया गया। तो आपसे क्वेश्चन में घुमा के पूछा जाएगा कि जो नंद वंश की नंद वंश की समाप्ति एवं मौर्य वंश की स्थापना का वर्णन इनमें से कौन सा पुस्तक में किया गया? तो विशाखा मुद्राक्षस विशाखा दत्त में, ठीक है। अगला क्वेश्चन इलेवन है कि निम्नांकित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं था? अन्य आपको इनमें से कौन सा जो है वो मौर्य वंश का शासक नहीं था? ऑप्शन ए बिंबुसार, बिंबी बिंदुसार, ऑप्शन बी में अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य या फिर अजात शत्रु। तो दोस्तों मौर्य वंश का जो संस्थापक है वो इनमें से कौन नहीं था? तो ये जो अजात शत्रु है वो मौर्य वंश का संस्थापक नहीं था, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा ऑप्शन डी अजात शत्रु।
और ये जो बिंबिसार, बिंदुसार है फ्रेंड, ये बिंबिसार का जो है वो पुत्र था, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि बिंदुसार का पुत्र कौन था, तो बिंबिसार, ठीक है। और ये जो बिंदुसार है फ्रेंड, इसका कार्यकाल कब से कब तक रहा, तो पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व से लेकर फ्रेंड पाँच सौ चार सौ बानवे ईसा पूर्व तक जो है वो बिंबिसार का कार्यकाल रहा था, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्वेल्व में दिया है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को कब पराजित किया था। आने आपको पता नहीं ये जो चंद्रगुप्त मौर्य है इन्होंने सेल्यूकस को कब पराजित किए थे, तो 305 ईसा पूर्व जो फ्रेंड वो सेल्यूकस को पराजित किया था। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा 305 बीसी, ठीक है। नेक्स्ट वन थर्टीन में दिया गया फ्रेंड कि अमरावती का स्तूप किस राज्य में स्थित है, तो दोस्तों ये अमरावती है, ये जो स्तूप है वो कौन से राज्य में स्थित है, तो आंध्र प्रदेश राइट आंसर हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अमरावती का जो स्तूप है वो आंध्र प्रदेश में स्थित है। दोस्तों आपसे क्वेश्चन में पूछेगा कि जो अमरावती का स्तूप है वो अमरा जो आंध्र प्रदेश है इसमें से कौन सा जिला में स्थित है, तो आंध्र प्रदेश में एक गुंटूर जिला है वहीं पर स्थित है, ठीक है। और कौन सा नदी के किनारे स्थित है फ्रेंड, तो कृष्णा नदी के दाहिने तट पर जो है वही अमरावती का जो स्तूप है वो स्थित है। अगला क्वेश्चन फोर्टीन में दिया जो कि काफी ज्यादा वीवीआई क्वेश्चन फ्रेंड आपके बोर्ड एग्जाम के लिए कि बुद्ध के पूर्व जन्म की कथाएं निम्नलिखित में से किसमें संकलित है। आने वाले बताना कि जो गौतम बुद्ध है इनके पूर्व की जन्म की जो कथाएं वो इनमें से किसमें संकलित है, तो जातक कथा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव फिफ्टीन में दिया फ्रेंड कि भोपाल की किस बेगम ने सांची की के स्तूप के संरक्षण में योगदान दिया था। आने आपको ये भोपाल की इनमें से कौन से बेगम के द्वारा जो फ्रेंड वो सांची के स्तूप में काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया था, तो रोशन ग्यारह और शाहजहाँ ग्यारह इन लोगों ने फ्रेंड वो काफ़ी ज़्यादा योगदान दिया था। तो ऑप्शन ए और बी दोनों राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वन सिक्सटीन में दिया है कि बुद्ध के बचपन का नाम क्या था। काफी ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन फ्रेंड, ये जो गौतम बुद्ध है इनका बचपन का नाम क्या था, तो दोस्तों गौतम बुद्ध का जो बचपन का नाम था वो सिद्धार्थ था। तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर होगा, सिद्धार्थ, ठीक है। उसके बाद जो गौतम बुद्ध है इनका जन्म कब होता, तो दोस्तों गौतम बुद्ध का जो जन्म है वो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में लुम्बिनी में हुआ था। और ये जो लुम्बिनी है वो कहाँ पर स्थित है, तो नेपाल में स्थित है, ठीक है। इसके बाद ये गौतम बुद्ध के पिता का नाम क्या था, तो इसके पिता का नाम जो है वो शुद्धोधन था और माता का जो नाम है वो महामाया था। तो आपसे क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछेगा कि गौतम बुद्ध के माता का नाम क्या था, तो महामाया, पिता का नाम क्या था, शुद्धोधन, जन्म कब हुआ, तो पाँच सौ तीस, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, और इनके बचपन का नाम जो है वो सिद्धार्थ था। अगला क्वेश्चन सेवेंटी में दिया कि महावीर का जन्म कहाँ हुआ था, तो दोस्तों महावीर का जो जन्म है फ्रेंड वो वैशाली में हुआ था। तो ऑप्शन यहाँ पे ये राइट आंसर होगा वैशाली, ठीक है। नेक्स्ट एटीन में देखिए फ्रेंड कि जैन समुदाय के प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक कौन थे, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा स्थल भद्र। जी हाँ दोस्तों, स्थल भद्र जो फ्रेंड वो जैन संप्रदाय के जो है वो प्रथम संस्थापक थे। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नाइनटीन में देखिए कि स्तूप संबंधित है, आने आपको ये जो स्तूप है वो इनमें से किससे संबंधित है, तो दोस्तों स्तूप जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा बौद्ध धर्म, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी में देखिए कि कुंडल वन कश्मीर में चतुर्थ बौद्ध संगीति किस शासक के काल में हुई थी। आने को जो कुंडल वंश है फ्रेंड, ठीक है। यानी आपको ये कुंडल वंश है, इसके जो चतुर्थ बौद्ध संगीति हुए थे वो किसके शासन काल में हुआ था? तो दोस्तों ट्वेंटी का जो राइट आंसर फ्रेंड वो हो जाएगा कनिष्क। जी हाँ दोस्तों, कनिष्क के शासन काल में हुआ था। दोस्तों आपसे क्वेश्चन में घुमा के पूछेगा कि जो पहली बौद्ध संगीति है वो किसके कार्यकाल में हुआ था? तो आजात शत्रु के कार्यकाल में हुआ था, ठीक है। अगर पूछा जाएगा कि दूसरी बौद्ध संगीति कब होता है, सेकेंड बौद्ध संगीति कब हुआ था, तो कालो कालाकोश के कार्यकाल में हुआ था। और थर्ड जो बौद्ध संगीति होता वो अशोक के कार्यकाल में होता। और चौथी बौद्ध संगीति जो फ्रेंड वो कनिष्क के कार्यकाल में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी वन में फ्रेंड कि सूफी परंपरा में पीर से क्या अर्थ है? हमें बताया ये सूफी परंपरा है, इसमें ये जो पीर शब्द है इससे क्या अर्थ होता है? तो दोस्तों ये जो पीर है फ्रेंड इसका जो अर्थ होता है वो गुरु होता है। तो ऑप्शन ये राइट आंसर होगा गुरु, ठीक है। दोस्तों ये जो पीर है यहाँ पे आपसे घुमा के क्वेश्चन पूछेगा कि जो सूफी परंपरा में जो है वो मुरीद का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों मुरीद का जो अर्थ होता है वो शिष्य होता है, ठीक है। खानकाह का अर्थ क्या होता है फ्रेंड? तो ये जो खानकाह है इसका अर्थ अर्थ जो है वो सूफी संतों का आवास स्थल होता है, ठीक है। और यदि जियारत का पूछेगा तो जियारत जियारत का जो अर्थ है वो दरगाह की यात्रा होता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन में किस टाइप से पूछा जा सकता है। क्वेश्चन ट्वेंटी टू में दिया है कि भक्ति एवं सूफी आंदोलन के संतों का योगदान था। आने वाला ये भक्ति है, भक्ति एवं सूफी आंदोलन के संतों का इनमें से किस किसमें काफ़ी ज़्यादा योगदान था? तो धार्मिक सद्भाव में, तो इनमें भी काफ़ी ज़्यादा योगदान था। हिंदू और मुसलमानों में एकता में, तो इनमें भी काफ़ी ज़्यादा योगदान था। सामाजिक सद्भाव में, तो ऑप्शन डी राइट होगा इनमें से सभी। जी हाँ दोस्तों, ये सभी में जो है भक्ति एवं सूफी आंदोलन के संतों का काफ़ी ज़्यादा योगदान था। तो ऑप्शन डी डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री में कि भक्ति आंदोलन भारत के किस क्षेत्र से प्रारंभ हुआ था? आने को ये भक्ति आंदोलन है वो इनमें से भारत के कौन सा क्षेत्र से प्रारंभ हुआ था? तो दोस्तों ये भक्ति आंदोलन इसकी जो शुरुआत है वो दक्षिण भारत से हुआ था। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा दक्षिण भारत। यदि बात करें ये भक्ति आंदोलन की जो शुरुआत है वो कौन सा सदी में होता? तो सातवीं सदी में जो फ्रेंड वो भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई थी, ठीक है। दोस्तों ये जो सातवीं सदी में भारत के कर्नाटक राज्य से शुरू होता है और शुरू करने का जो श्रेय है वो शंकराचार्य को जाता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो भक्ति आंदोलन है इसे शुरू करने का श्रेय किसे जाता है? तो शंकराचार्य को जो फ्रेंड वो भक्ति आंदोलन को शुरू करने का श्रेय जाता है, ठीक है। अगर ट्वेंटी फोर में दिया कि कीर्तन को प्रारंभ करने वाला संत का क्या नाम था? काफी ज़्यादा विवेक क्वेश्चन है कि जो कीर्तन है इसको प्रारंभ करने वाला संत का नाम क्या था? तो दोस्तों ये कीर्तन को प्रारंभ करने वाला संत है उसे जो दोस्तों चैतन्य महाप्रभु के द्वारा कीर्तन को प्रारंभ किया गया था, ठीक है। तो option D right answer Chaitanya Mahaprabhu. और ये जो चैतन्य महाप्रभु है फ्रेंड वो कहाँ के रहने वाले थे? तो दोस्तों ये जो है चैतन्य महाप्रभु है वो बंगाल के थे, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि चैतन्य महाप्रभु कहाँ के थे? तो बंगाल के, ठीक है। और ये दोस्तों ये जो चैतन्य महाप्रभु है वो सगुन परंपरा के थे। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में दिया गया कि निजामुद्दीन औलिया किस सूफी सिलसिले से संबंधित है? आने आपको बताएं ये निजामुद्दीन औलिया है वो इनमें से कौन सा सूफी सिलसिला से संबंधित है? तो दोस्तों निजामुद्दीन औलिया जो है वो चिश्ती संप्रदाय से संबंधित है। तो ऑप्शन ये राइट आंसर होगा चिश्ती संप्रदाय, ठीक है। दोस्तों ये जो निजामुद्दीन औलिया है इनका वो जो वास्तविक नाम है दोस्तों वो मोहम्मद बिन अहमद बिन द दनियल अल बुखारी था। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो निजामुद्दीन औलिया इनका वास्तविक नाम क्या था? तो मोहम्मद बिन अहमद बिन दनियल अल बुखारी, ठीक है। और ये जो चिश्ती संप्रदाय में सबसे प्रसिद्ध सूफी थे, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो चिश्ती संप्रदाय में इसमें सबसे प्रसिद्ध सूफी संत कौन थे? तो निजामुद्दीन औलिया। और इनके गुरु का नाम जो है वो बाबा फरीद था।
अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स में कि तालवंडी किसका जन्म स्थान था? काफी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, जो तालवंडी है इनमें से किसका जन्म स्थान था? तो दोस्तों गुरु नानक का जो जन्म स्थान है वो तालवंडी था, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा गुरु नानक। यदि बात करें ये गुरु नानक है, इनका जन्म कब हुआ? तो चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? तो पंजाब के तालवंडी में हुआ था, ठीक है। ये सुख ये जो सिख धर्म के संस्थापक थे, तो आपसे पूछेगा कि सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? तो गुरु नानक, ठीक है। और इनकी मृत्यु जो फ्रेंड, वो इनकी मृत्यु जो है वो पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में हो गया। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि गुरु नानक का मृत्यु कब हुआ? तो पंद्रह सौ अड़तीस में। इनका जन्म कब हुआ? तो चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन में दिया गया कि किस काल में प्रशासन एवं नायंकर व्यवस्था एवं आयंगर व्यवस्था प्रचलित थी, ठीक है। आने को इनमें से कौन सा काल में जो है वो आयंकर व्यवस्था और नायंकर व्यवस्था दोनों काफी ज्यादा प्रचलित थी? तो विजयनगर काल में, ठीक है। तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा विजयनगर काल, ठीक है। दोस्तों विजय ये जो विजयनगर काल है दोस्तों, इसका इसमें टोटल चार वंशों ने शासन किया था। कौन कौन? संगम वंश, सुलु वंश, तुलु वंश और अरावीडु वंश, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया फ्रेंड ट्वेंटी एट में कि पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में कौन सा प्रसिद्ध युद्ध हुआ था? काफी ज़्यादा भी क्वेश्चन है कि जो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में इनमें से कौन सा युद्ध हुआ था? तो दोस्तों पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में जो है वो तालीकोटा का युद्ध हुआ था। तो ऑप्शन ये राइट आंसर होगा तालीकोटा का युद्ध, ठीक है। यदि आपसे डेट पूछेगा कि पंद्रह सौ पैंसठ में तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था, तो तेईस जनवरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी को तालीकोटा का युद्ध हुआ था, ठीक है। किसके किसके बीच हुआ था फ्रेंड? तो राम राय और एक आदिल शाह के बीच हुआ था, ठीक है। और इसमें आदिल शाह जो फ्रेंड इनके हार हो गया था, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो तालीकोटा का युद्ध है वो किसके किसके बीच हुआ? तो राम राय और आदिल शाह के बीच। दोस्तों ये जो तालीकोटा है इसे और भी कई नामों से जाना जाता है, तालीकोटा का युद्ध जैसे राक्षस तंगड़ी या फिर बन्नी हट्टा। तो आपसे क्वेश्चन में पूछेगा कि बन्नी हट्टा का युद्ध कब हुआ? तो पंद्रह सौ पैंसठ ही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन देखिए कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? कहा दोस्तों इस क्वेश्चन को आप लोग सभी वीवीआई कर लीजिएगा कि जो विजयनगर साम्राज्य है इसकी स्थापना कब हुई थी। दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है वो तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है। किसके द्वारा किया गया फ्रेंड? तो हरिहर हरिहर प्रथम और बुक्का प्रथम ये दोनों भाई थे, इन लोगों के द्वारा जो है वो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन में पूछेगा कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा किया गया? तो हरिहर और बुक्का दोनों भाइयों के द्वारा जो है वो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया गया था, ठीक है। और दोस्तों ये कृष्णदेव राय है वो विजयनगर साम्राज्य के सबसे महत्वपूर्ण शासकों में से एक थे, ठीक है। अगला वन थर्टी में देखिए कि कृष्णदेव राय किस साम्राज्य के राजा थे? काफी ज्यादा भी क्वेश्चन ये कृष्णदेव राय है वो कौन सा साम्राज्य के राजा थे? तो दोस्तों विजयनगर साम्राज्य के जो राजा हैं वो कृष्णदेव राय थे। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा कृष्णदेव राय। दोस्तों ये जो कृष्णदेव राय फ्रेंड वो विजयनगर साम्राज्य के तुलु वंश के शासक थे। तो क्वेश्चन में आपसे पूछेगा कि तुलु वंश के शासक कौन थे, सबसे महत्वपूर्ण शासक कौन थे? तो कृष्णदेव राय, ठीक है। इस साम्राज्य के सबसे महान शासक भी जो है फ्रेंड वो कृष्णदेव राय को ही माना जाता है। वो आंध्र भोज एवं अभिनव भोज जो फ्रेंड वो इसके प्रमुख उपाधि थे, ठीक है। अगला थर्टी वन में दे कि प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल हम्पी किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों ये जो हम्पी है वो कहाँ पर स्थित है? तो विजयनगर में स्थित है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा विजयनगर। इसकी स्थापना कब हुई फ्रेंड? तो तेरह सौ छत्तीस में जो फ्रेंड वो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। अगला वन थर्टी टू में देखिए कि कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज कौन थे? आने आपको ये कृष्णदेव राय है इनके दरबार में अष्ट दिग्गज इनमें से कौन से? तो आठ तेलुगु कवि। जी हाँ दोस्तों, आठ तेलुगु कवि जो है वो कृष्णदेव राय के दरबार में अष्ट दिग्गज थे। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला थर्टी थ्री में देखा कि विजयनगर की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों विजयनगर की स्थापना जो है वो हरिहर और बुक्का के द्वारा किया गया था। मैंने आपको पहले ही बताया कि विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना है वो हरिहर और बुक्का के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? तो तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में किया गया था, ठीक है। और विजयनगर साम्राज्य में कुल कितने वंशों ने शासन किया? तो टोटल चार वंशों ने शासन किया था। कौन कौन सा वंश? तो संगम वंश, सुलु वंश, तुलु वंश और अरावीडु वंश। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर में दे कि अकबरनामा की रचना किसने की थी? काफी अभी भी एक क्वेश्चन है कि जो अकबरनामा है इसकी रचना किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों अकबरनामा की जो रचना है वो अबुल फजल के द्वारा किया गया था। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा अबुल फजल। और यदि बात करें जो अकबरनामा है ये कौन सा भाषा में लिखा गया था फ्रेंड? तो अकबर ये जो अकबरनामा है वो फारसी भाषा में लिखा गया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि अकबरनामा कौन सा भाषा में भाषा में लिखा गया था? तो फारसी भाषा में। अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव में दिया गया कि प्रथम पानीपत का युद्ध कब लड़ा गया था? काफी अभी भी एक क्वेश्चन कि प्रथम पानीपत का जो युद्ध है वो कब लड़ा गया था? तो दोस्तों पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो है वो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। और यदि बात करें जो डेट इससे आपसे डायरेक्ट डायरेक्ट पूछा जाएगा कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ, तो इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में जो फ्रेंड वो पानीपत का युद्ध हुआ था। किसके किसके बीच हुआ फ्रेंड? तो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच जो फ्रेंड वो पानीपत का युद्ध हुआ था, ठीक है। और इसमें इब्राहिम लोधी लोदी का जो फ्रेंड वो हार हो गया था, वो बाबर जो है वो जीत गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स में दिया है कि आईन ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो दोस्तों ये जो आईन ए अकबरी है वो टोटल पांच भागों में विभक्त है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा पांच भाग, ठीक है। और दोस्तों ये जो आईन ए अकबरी है वो अबुल फजल द्वारा लिखा गया। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो आईन ए अकबरी है वो किसके द्वारा लिखा गया था? तो अबुल फजल के द्वारा, ठीक है। कौन सा भाषा में लिखा गया था फ्रेंड? तो जो आईन ए अकबरी है वो फारसी भाषा में लिखा गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन में कि अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो दोस्तों अकबर का जो वित्त मंत्री था वो टोडरमल था। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा टोडरमल। नेक्स्ट थर्टी एट में दिया गया फ्रेंड कि तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तो दोस्तों जो तंबाकू पर शासक ने प्रतिबंध लगाया था वो जहांगीर के द्वारा लगाया गया था। तो ऑप्शन डी राइट आंसर होगा जहांगीर के द्वारा। दोस्तों ये जो तंबाकू पर प्रतिबंध जहांगीर ने लगाया था, ठीक है, किंतु दोस्तों इसकी खोज जो है वो अकबर के द्वारा किया गया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि जो तंबाकू है इसका खोज किसके द्वारा किया गया? तो अकबर के द्वारा, ठीक है। और ये खेती जो फ्रेंड वो पुर्तगाली के द्वारा दोस्तों, पुर्तगालियों से दोस्तों भारत में आया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन में कि मुगल काल में सर्वाधिक उपजाऊ भूमि को क्या कहा जाता था? आने वाले ये मुगल काल काल में दोस्तों सर्वाधिक उपजाऊ जो मिट्टी होती थी उसे क्या कहा जाता था? तो दोस्तों उसे पोलज कहा जाता था। तो ऑप्शन ये बिल्कुल राइट आंसर होगा पोलज, ठीक है। दोस्तों आईन ए अकबरी में दोस्तों मुगल कालीन भूमि के चार वर्णों में बांटा गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन फोर्टी में जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन फ्रेंड कि मुगल काल में साम्राज्य की आय का सर्वाधिक महत्वपूर्ण साधन क्या था? तो दोस्तों मुगल काल में आय का सर्वाधिक जो महत्वपूर्ण साधन था वो क्या था? तो खिराज राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, यानी भू राजस्व। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और दोस्तों आप चालीस क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का आंसर आप सही सही कर पाए प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखिएगा। और दोस्तों यदि आप Class 12 का फाइनल बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर लाना चाहते हैं तो ज़्यादा कुछ भी नहीं करना, करना क्या है कि फ्रेंड कि आपका जो Class 12 का जो फाइनल बोर्ड एग्जाम होगा वो मार्च महीने में होगा और ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है, ठीक है। और आपका जो सिलेबस है फ्रेंड उसके अनुसार आपको देखा जाए तो चालीस नंबर का आपका ऑब्जेक्टिव और चालीस नंबर का आपका सब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है। और दोस्तों हर एक चैप्टर का मैंने इस वीडियो में दोस्तों इस चैनल के प्लेलिस्ट में दोस्तों हर एक चैप्टर और हर एक मॉडल सेट का कंप्लीट सोल्यूशन करवा दिया है। तो यदि आपने नहीं देखे तो प्लीज वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और चैनल पर पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन में प्रेस करें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल में बहुत ही बेहतरीन तरीके से दोस्तों class 12 फाइनल बोर्ड एग्जाम की तैयारी करवाया जा रहा है, ठीक है।